वहीं अनुच्छेद 370 हटाने संबंधी केंद्र सरकार के फैसले के पहले से ही नजरबंद चल रहे जम्मू और कश्मीर के हालात पर प्रशासन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर जानकारी मुहैया कराई है। इसके साथ ही राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने भी इस बात को लेकर आश्वस्त किया है कि कश्मीर घाटी में शांति के साथ ईद मनाई जाएगी। वहीं डिविजनल कमिश्नर बशीर अहमद खान ने अन्य प्रशासनिक अधिकारियों के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने बताया कि कश्मीर में ईद का पर्व शांति से मनाया जाएगा। वहीं घाटी में हालात सामान्य हो रहे हैं, लोगों को परेशानी न हो इसका भी ख्याल रखा जाएगा। इसके साथ ही राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने कहा कि घाटी में स्थिति सामान्य हो रही है, यहाँ शांति के साथ ईद का पर्व मनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि कश्मीर घाटी में शांति के साथ ईद मनाई जाएगी और धीरे धीरे हालात सामान्य होने की तरफ बढ़ रहे हैं। लोगों को मिल रही सुविधाओं की भी समीक्षा होगी।
लोग डिसएग्री कर सकते हैं हमसे, लेकिन लोगों में कहीं कोई वायलेंस की, उपद्रव करने की या कोई गलत काम करने की कोई फीलिंग नहीं है। People are peaceful, they may argue, they may talk, वो हमारी ड्यूटी है उनको सेटिस्फाई करना। माननीय प्रधानमंत्री की जो स्पीच थी उससे बहुत एक तरह से कूलिंग इफेक्ट हुआ है और हम लोग भी, सारा प्रशासन लगा हुआ है, हमारे चारों एडवाइज़र लगे हैं, डोभाल साहब हैं, सब लोगों से हम आउटरीच कर रहे हैं और यहीं नहीं कर रहे हैं, सब ज़िलों में कर रहे हैं। हमारे जो सरपंच चुने गए हैं वो लोग लोगों में जा रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि बहुत जल्दी नॉर्मलसी रिस्टोर होगी। जहाँ तक ईद का ताल्लुक है, क्योंकि प्रधानमंत्री जी ने खुद कहा है, तो ईद को हम बहुत बढ़िया तरीके, ईद से पहले थोड़ा छूट देंगे, ईद के दिन छूट देंगे और ईद को बहुत अच्छे तरीके से मनाएंगे। और मैं आपके माध्यम से पूरे कश्मीर के ईद मनाने वाले अवाम को ईद की मुबारकबाद देता हूँ।